नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि महाराष्ट्र में इस वक्त Hanuman Chalisa और लाउडस्पीकर के मुद्दे को लेकर लगातार घमासान जारी है और इसी बीच जो है अब एक बार फिर से महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री Ajit Pawar और शिवसेना के सांसद Sanjay Raut का लाउडस्पीकर के मुद्दे पर बयान आया है। उन्होंने इसे लेकर बयानबाजी की है। क्या कुछ कहा गया है लाउडस्पीकर के मुद्दे पे, एक बार फिर से आइए इसके बारे में हम जरा विस्तार से समझ लेते हैं। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री Ajit Pawar ने अभी जो है लाउडस्पीकर विवाद मामले पर महाराष्ट्र की नवनिर्माण सेना के प्रमुख Raj Thackeray पर वार किया है। उन्होंने इसे लेकर टिप्पणी की है। उन्होंने कहा है कि कोई भी राजनीतिक पार्टी सरकार को अल्टीमेटम देने का काम ना करे। सरकारें अल्टीमेटम से नहीं, कानून से चलती है। दरअसल Raj Thackeray ने पिछले महीने अल्टीमेटम दिया था कि 3 मई तक मस्जिदों में लगे लाउडस्पीकर हटा दिए जाएं, नहीं तो वो अपने हिसाब से इससे निपटनेंगे और जैसे को तैसा जवाब देते हुए मस्जिदों के आगे Hanuman Chalisa का पाठ करेंगे। उनकी इस धमकी से राज्य सरकार की परेशानी बढ़ा दी। वहीं Ajit Pawar ने इस पर बात करते हुए कहा कि कानून व्यवस्था बिगाड़ने की अगर कोई कोशिश करेगा तो उस पर सख्ती से कार्रवाई की जाएगी। यही नहीं, Ajit Pawar ने कहा कि जो भी धार्मिक स्थलों पर सुबह 6 बजे से 10 बजे तक लाउडस्पीकर लगवाना चाहते हैं उनको अनुमति लेनी चाहिए। कानून सबके लिए एक है और सबको मानना चाहिए। अगर कोई गलत तरीके से उग्र आंदोलन करेगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। Ajit Pawar ने आगे कहा कि Raj Thackeray के आंदोलन की वजह से शिरडी के साईं बाबा मंदिर में होने वाली 5 बजे की ककाऊ जो है बड़ी आरती लाउडस्पीकर पर नहीं हो सकी, जिस कारण कई भावी नाराज दिखे। उन्होंने आगे कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का आदर सभी धर्मों को करना होगा। आवाज की तय लिमिट में लाउडस्पीकर को इजाजत मिलेगी। साथ ही कहा कि बिना इजाजत लाउडस्पीकर लगाने वालों पर कठोर कार्रवाई करेगी सरकार। वहीं बता दें कि Raj Thackeray के अल्टीमेटम का आखिरी दिन बीत गया, जिसको देखते हुए महाराष्ट्र के गृह मंत्री ने डीजीपी रजनीश सेठ संग भी जो है एक बैठक की थी। बैठक के बाद डीजीपी ने पुलिस इंतजामातों की जानकारी दी। डीजीपी रजनीश सेठ ने बताया कि आज गृह मंत्री ने लॉ एंड ऑर्डर के संदर्भ में बैठक ली। महाराष्ट्र पुलिस किसी भी तरह से लॉ एंड ऑर्डर के हालात से निपटने के लिए तैयार है। असामाजिक तत्वों पर कानून कार्रवाई की जाएगी। डीजीपी ने महाराष्ट्र के लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की। उन्होंने कहा कि हमने पूरे महाराष्ट्र में पुलिस बलों को साफ तौर पर कहा है कि राज्य में लॉ एंड ऑर्डर ना बिगड़ने दे और इसके लिए जैसा एक्शन लेना है वैसा लिया जाए।
यही नहीं, इससे पहले भी Ajit Pawar ने मस्जिदों से लाउडस्पीकर हटाने को लेकर मनसे अध्यक्ष Raj Thackeray की मांग को लेकर महाराष्ट्र के जो उप मुख्यमंत्री Ajit Pawar ने कहा था कि राज्य में तानाशाही नहीं चलेगी और यहाँ का कानून जो है राज्य जो है इसमें कानून का राज कायम रहेगा। पवार का कड़ा रुख Raj Thackeray द्वारा एक रैली को संबोधित करने के एक दिन बाद आया था, जब उन्होंने 3 मई तक मस्जिदों के ऊपर लाउडस्पीकर हटाने की अपनी मांग पर आक्रामक रुख अपनाते हुए प्रस्ताव और पुलिस को चुनौती दी थी। Raj Thackeray का नाम लिए बिना पवार ने कहा था कि लोगों को उकसाना आसान है, लेकिन इसके परिणाम महाराष्ट्र में सामाजिक सद्भाव को बिगाड़ देंगे, जिसे राज्य बर्दाश्त नहीं कर सकता। मस्जिदों के लाउडस्पीकर के मुद्दे पर मनसे प्रमुख ने 3 मई के अल्टीमेटम के बारे में पूछे जाने पर पवार ने कहा कि महाराष्ट्र में तानाशाही की अनुमति नहीं दी जाएगी, किसी को भी अल्टीमेटम नहीं दिया जा सकता। यहाँ कानून का शासन है और कानून के सामने सभी एक समान है। यही नहीं, इस पूरे मुद्दे पर शिवसेना के सांसद Sanjay Raut का भी बयान आया। Sanjay Raut ने भी टिप्पणी की और कहा कि महाराष्ट्र में लाउडस्पीकर संबंधी दिशा निर्देश का कोई उल्लंघन नहीं हुआ है और कोई भी उनकी पार्टी को हिंदुत्व ना सिखाए। भारतीय जनता पार्टी और महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना का नाम लिए बिना Sanjay Raut ने संवाददाताओं से कहा कि लोग उन लोगों पर गौर नहीं करते जो छह हिंदुबाजी के समर्थन में शिवसेना के खिलाफ साजिश रचते हैं। गौरतलब है कि मनसे प्रमुख Raj Thackeray ने एक दिन पहले ही अजान के लिए लाउडस्पीकर का उपयोग करने के लिए विरोध में लोगों को Hanuman Chalisa का पाठ करने का आह्वान किया था। राउत ने कहा था कि महाराष्ट्र में लाउडस्पीकर संबंधित नियमों का उल्लंघन जो उल्लंघन है वो नहीं हो रहा है। राज्य उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए यानी सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए दिशा निर्देशों का पालन कर रहा है। उन्होंने आगे कहा कि अगर कोई कानून का उल्लंघन करता है तो सरकार उससे निपटने के लिए पूरी तरीके से सक्षम है। राज्यसभा के सदस्य Sanjay Raut ने कहा कि स्थिति उस स्तर तक नहीं पहुंचेगी जहां मुंबई का महाराष्ट्र लाउडस्पीकर के मुद्दे पर एक आंदोलन की जरूरत हो। सभी मस्जिदों ने लाउडस्पीकर के इस्तेमाल को लेकर अनुमति ली है। मनसे के कंधे पर बंदूक रख बीजेपी ने आज हिंदुत्व का गला घोटा है। महाराष्ट्र में कई मंदिरों में, इनमें शिरडी, त्र्यंबकेश्वर जैसे मंदिर शामिल हैं, इनमें सुबह 5 बजे की आरती नहीं हो सकी। खुफिया विभाग की रिपोर्ट में जो जानकारी सामने आई है उसके मुताबिक मैं ये जानकारी दिया, मैंने यह जानकारी दी है। सीएम दफ्तर पर सुबह कई फोन और इस ईमेल के जरिए कई लोगों ने मंदिर में सुबह होने वाली आरती बंद करने पर नाराजगी जताई। आज के दिन को काला दिन कहा जा सकता है। इस पर राउत ने यह भी कहा कि हम इतने नीचे नहीं गिरे हैं, हम अभी भी अपने सिद्धांतों पर चल रहे हैं। बाला साहब ने लाउडस्पीकर और सड़क पर नमाज अदा करने को लेकर अपना रुख स्पष्ट किया था।
सत्ता में आने के बाद उन्होंने इसे रोका भी। शिवसेना को कोई हिंदुत्व ना सिखाए। शिवसेना के प्रमुख प्रवक्ता Raj Thackeray का नाम लिए बिना कहा कि uddhav thackeray नीत महाविकास अघाड़ी सरकार कानून के तहत चल रही है, किसी के दिए अल्टीमेटम पर नहीं। महाराष्ट्र शिवसेना राष्ट्रवादी Congress पार्टी और Congress की गठबंधन सरकार है। राउत ने कहा कि महाराष्ट्र में ठाकरे सरकार है, भले ही राज्य में यहाँ विका-, महाविकास अघाड़ी सरकार हो, लेकिन इसका नेतृत्व uddhav thackeray ही कर रहे हैं। यह शिवसेना प्रमुख हैं और हिंदुत्व स-, जो है हिंदू हिंदूदय सम्राट बाल ठाकरे के पुत्र हैं, इसलिए उन्हें सड़कों पर नमाज पढ़ने और मस्जिदों में अवैध loudspeaker के बारे में सलाह की जरूरत नहीं है। कुछ मस्जिदों के पास मनसे कार्यकर्ताओं द्वारा Hanuman Chalisa का पाठ किए जाने के बारे में पूछे गए एक सवाल पर Sanjay Raut ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा, मैंने कोई आंदोलन नहीं देखा। अगर कोई अनधिकृत loudspeaker लगा ही नहीं है तो आपको, तो आपको ही यह तय करना होगा कि आप विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं या कोई गैर कानूनी काम कर रहे हैं। उन्होंने इसे लेकर टिप्पणी की और कहा कि आज मंदिरों में लोग loudspeaker से आरती नहीं सुन पाए, इसीलिए मैं हिंदुओं के लिए आज काला दिन मानता हूं। इतिहास में कभी नहीं हुआ था वो भाजपा के जिस प्रकार की राजनीति Raj Thackeray के साथ शुरू की है, उस वजह से आज देखने के लिए मिल रहा है और आज का दिन काला दिन है। तो ऐसे में आपको बता दें कि महाराष्ट्र में लगातार loudspeaker और हनुमान चालीसे के मुद्दे को लेकर जो घमासान है वो देखने के लिए मिल रहा है और इसे लेकर लगातार बयानबाजी जो है की जा रही है। वहीं Raj Thackeray ने जिस तरीके से आह्वान किया था और कहा था कि अगर loudspeaker नहीं उतारे गए तीन से चार मई तक तो फिर आप भी Hanuman Chalisa बजाए। इस तरीके से मनसे के कई सारे कार्यकर्ताओं ने है बॉक्स में loudspeaker में उन्होंने Hanuman Chalisa बजाया, जिसके तहत अब तक दो सौ पचास से दो सौ साठ मनसे कार्यकर्ताओं को पुलिस द्वारा हिरासत में ले लिया गया है, क्योंकि उनका ऐसा मानना है कि मनसे कार्यकर्ता माहौल को खराब कर सकते हैं। और यही कारण है कि माहौल को सही ढंग से बनाए रखने के लिए पूरी तरीके से जो है इसमें किसी तरीके की कोई परेशानी ना आए, माहौल ना बिगड़े, दंगे ना हो, महाराष्ट्र में पीस बरकरार रहे, इस वजह से पीस का हवाला देते हुए जो है वो लगातार इस तरीके से काम कर रहे हैं। लगातार मनसे के कार्यकर्ताओं को, भाजपा के कार्यकर्ताओं को नोटिस जारी कर रहे हैं, उन्हें महाराष्ट्र छोड़कर जाने की बात कह रहे हैं, उन्हें अंडरग्राउंड होने के लिए कह रहे हैं, उन्हें कह रहे हैं कि आप रास्ते पर, ईद के दिन तो ऐसा भी कह दिया था कि आप रास्ते पर निकल भी नहीं सकते हैं, क्यों? क्योंकि आप दंगे भड़का सकते हैं। तो एक तरफ ये है कि जब loudspeaker का मुद्दा है, ये बार-बार कहा जा रहा है कि ये एक धार्मिक मुद्दा नहीं है, सामाजिक मुद्दा है, इसके बाद भी लगातार महाविकास अघाड़ी सरकार के जितने भी नेता और मंत्री हैं वो अपनी बयानबाजी में loudspeaker के मुद्दे को धर्म से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। चाहे Sanjay Raut हो, चाहे Ajit Pawar हो, हर व्यक्ति जो है loudspeaker का मुद्दा ये जानते हुए भी कि एक सामाजिक मुद्दा है, इसे धर्म से जोड़ रहे हैं। यहाँ आरती नहीं हुई, वहाँ आरती नहीं हुई। सवाल ये हो रहा है कि loudspeaker के बिना आरती क्यों नहीं हो सकती है? आरती के लिए loudspeaker की ज़रूरत या अजान के लिए loudspeaker की ज़रूरत क्यों है? क्योंकि हर व्यक्ति अपने लिए प्रे करने जाता है, हर व्यक्ति अपने लिए प्रार्थना करने जाता है भगवान के सामने, अपने हिसाब से वो आरती करता है, अपने हिसाब से पूजा पाठ करता है, लेकिन उस पूजा पाठ को दूसरे को सुनाकर दूसरे के कानों में जोर जोर से उस पूजा पाठ की आरती को या अजान को बजाकर उनको भी परेशान कर दे के पीछे का क्या कारण है। और ये सामाजिक मुद्दा होने के बावजूद इसे लगातार जो राजनीति आप कहिए कि निचले स्तर की राजनीति करके इसे धर्म से जोड़ा जा रहा है। इसे ये कहा जा रहा है कि इससे हिंदू भी परेशान है, मुस्लिम भी परेशान है, जबकि दोनों की परेशानी लाउड स्पीकर है, ना कि loudspeaker में हो रही आरती। तो साफ तौर पर ये जो बयान है, हमने आपको बताया कि किस तरीके से महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री Ajit Pawar और शिवसेना सांसद Sanjay Raut loudspeaker के मुद्दे पर लगातार बयानबाजी कर रहे हैं। और इस पूरे मुद्दे को आपने विस्तार से जान भी लिया है, तो इस पूरे मुद्दे पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।